नमस्कार दोस्तों, Israel Palestine के बीच में हालत इस हद तक खराब हो गई है कि मानो एक जंग छिड़ गई हो। हजारों रॉकेट्स बरसाए जा रहे हैं और ढेरों लोगों की जानें जा रही हैं। इनफैक्ट कुछ बच्चों तक की भी जानें गई हैं। यह मुद्दा इतना controversial है कि बाकी दुनिया के लोग दो हिस्सों में बट गए हैं। इंडिया में भी ट्विटर पे दो ट्रेंड्स चल रहे थे टॉप पर, एक इंडिया स्टैंड्स विद Israel और एक इंडिया स्टैंड्स विद Palestine. कौन यहां पर सही है और क्यों यह मुद्दा शुरू हुआ फिर से, क्यों यह जंग शुरू हुई, आइए जानने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में। अब यह है दोस्तों Israel Palestine का मैप। इसमें Israel कहां पर है यह तो बड़ा क्लियरली दिख ही रहा होगा आपको, लेकिन Palestine को थोड़ा ढूंढना पड़ता है। जो ऊपर का हाईलाइटेड रीजन है उस पूरे रीजन को West Bank कहते हैं और जो नीचे पतली सी ग्रीन कलर की स्ट्रिप दिख रही है उसे Gaza Strip कहते हैं। अब इस पूरे नक्शे में जो ग्रीन कलर के एरियाज है वहां पर पैलेस्टीनियन लोग रहते हैं और जो डार्क ग्रीन कलर के एरियाज है वहां पर पैलेस्टीनियन सरकार का राज है। लेकिन जो West Bank के अंदर पिंक कलर का एरिया है वहां पर Israel का कंट्रोल है और वहां पर कुछ इजरायली लोग भी रहते हैं। अब ये नक्शा देखकर थोड़ा अजीब सा नहीं लग रहा आपको कि ये कैसे हो सकता है कि दो देश ऐसे एग्जिस्ट करते हैं सौ सौ अलग अलग टुकड़ों में, सौ से ज्यादा अलग अलग टुकड़े हैं, और अगर कोई इंसान ऊपर से नीचे तक चलना शुरू करेगा तो देखेगा अच्छा मैं Israel में हूं, अब मैं Palestine में आ गया, थोड़ा सा आगे चला अब मैं फिर Israel में आ गया, थोड़ा सा और आगे चला अब मैं फिर Palestine में आ गया। कैसे हो सकता है एक ऐसा देश कैसे एग्जिस्ट कर सकता है सौ से ज्यादा अलग अलग टुकड़ों में? इसका अपना ही बड़ा इंटरेस्टिंग इतिहास है। इतिहास की बात मैं इस वीडियो में नहीं करूंगा क्योंकि बहुत लंबा वीडियो खिंच जाएगा। एक अलग से वीडियो बनाऊंगा इसके बाद जो Israel Palestine की हिस्टोरिकल सिचुएशन बताएगा कि कैसे ये हो पाया। तो कोई हैरानी की बात भी नहीं है, अगर दो देश ऐसे एग्जिस्ट कर रहे हैं अलग अलग टुकड़ों में बीचों बीच, तो इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट भी बहुत ज्यादा होता है। इस नक्शे के बीचों बीच Jerusalem का शहर है, तीन धर्म के लोगों के लिए बड़ा ही होली शहर, क्रिश्चियंस, मुस्लिम और ज्यूस के लिए। और Jerusalem के साथ भी यही हाल है। जो वेस्ट Jerusalem वाला एरिया है वो Israel के अंदर है, वहां पर बहुत से इजरायली लोग रहते हैं। लेकिन जो ईस्ट Jerusalem वाला एरिया है वहां पर बहुत से पैलेस्टीनियन लोग रहते हैं और इंटरनेशनल लॉ के अकॉर्डिंग वो Palestine का पार्ट है, लेकिन वहां पर Israel ने कब्जा कर रखा है। Israel का मानना है कि पूरा का पूरा Jerusalem शहर ही उनका है और उनका ही होना चाहिए, और पैलेस्टीनियंस का मानना है ऑब्वियसली कि वो उनका है। पिछले कई सालों से ईस्ट Jerusalem में ढेरों पैलेस्टीनियन परिवारों को एविक्शन फेस करना पड़ा है। मतलब इजरायली सरकार पर आरोप लगाया गया है कि उन्होंने जबरदस्ती ढेरों पैलेस्टीनियन परिवारों को अपने घरों से बाहर निकाल फेंका। अब दूसरी तरफ अगर हम बात करें Gaza Strip की, तो वहां पर कहानी काफी अलग है। वहां पर पैलेस्टीनियन सरकार का कंट्रोल नहीं है, बल्कि वहां पर कब्जा कर रखा है एक militant group slash political party हमास ने। अब जो पैलेस्टीनियन प्राइम मिनिस्टर है, जो West Bank में डार्क ग्रीन एरियाज पर रूल करते हैं, उनका भी कंट्रोल नहीं है Gaza Strip पर, क्योंकि ये हमास ने पूरा कब्जा कर रखा है इस Gaza Strip पर। और कुछ कंट्रीज दुनिया में जैसे कि यूएसए, Israel और यूरोपियन यूनियन और जापान, ये कंट्रीज मानती हैं कि हमास एक टेररिस्ट ग्रुप है। लेकिन दूसरी तरफ कुछ कंट्रीज हैं जैसे कि यूके और ऑस्ट्रेलिया, जो सिर्फ हमास के मिलिटेंट विंग को एक टेररिस्ट ग्रुप मानती हैं। लेकिन तीसरी तरफ कुछ ऐसी भी कंट्रीज हैं जैसे कि चाइना, रशिया, टर्की, ईरान और नॉर्वे, जो हमास को कंप्लीटली एक टेररिस्ट ग्रुप नहीं मानती। हमास और इजरायली मिलिट्री अक्सर एक दूसरे के ऊपर रॉकेट्स फेंकते रहते हैं। हालांकि Israel के पास एक आयरन डोम है जो कि बहुत अच्छा डिफेंस सिस्टम है जो उन्हें प्रोटेक्ट करके रखता है हमास की तरफ से आने वाले रॉकेट्स से। तो जो रॉकेट्स की फायरिंग है और एयर स्ट्राइक्स हैं वो gaza और Israel के बीच होते हैं। वहां पर West Bank वाले Palestine का कुछ ज्यादा लेना देना नहीं है, वहां से कोई रॉकेट्स नहीं फेंके जाते Israel की तरफ, क्योंकि वहां पर बीचों बीच इजरायली लोग भी रहते हैं। लेकिन at the same time Gaza में जो बॉर्डर है वो बड़ा क्लियरली डिफाइंड है। gaza के अंदर कोई इजरायली लोग नहीं रहते, बड़ा क्लियर डार्क ग्रीन कलर की स्ट्रिप है। इनफैक्ट gaza के चारों तरफ कंप्लीट ब्लॉकेड लगा रखा है Israel ने। एक तरफ Israel ने ब्लॉक कर रखा है और दूसरी तरफ इजिप्ट ने ब्लॉक कर रखा है gaza को कंप्लीटली। इन्हें इकोनॉमिकली भी कट ऑफ किया गया है बाकी पूरी बाहर की दुनिया से। इसी की वजह से gaza के अंदर जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, बेरोजगारी है, वो बहुत ज्यादा हाई है। जो भी पैसा gaza के अंदर आता है अक्सर बाहर की दुनिया उन्हें मदद करना चाहती है वहां रहने वाले लोगों की। ज्यादातर टाइम हमास उस पैसे का इस्तेमाल करता है हथियार खरीदने के लिए और रॉकेट्स फेंकने के लिए। तो इस डिफरेंस को समझना यहां पर बहुत जरूरी है। जो बॉर्डर को लेकर प्रॉब्लम्स हैं, लोगों को घरों से बाहर निकालकर फेंका जा रहा है, ये प्रॉब्लम्स हैं। और जहां पर Israel को अक्यूज किया जा रहा है कि उन्होंने कब्जा कर रखा है जमीन पर, वो West Bank में है और gaza में हमास है। अब इस बैकग्राउंड नॉलेज को आपने समझ लिया तो अब बात करते हैं करंट इवेंट्स की। ऐसा कहा जा सकता है कि यह करंट इशू शुरू हुआ शेख जर्रा के मुद्दे से। ईस्ट Jerusalem में शेख जर्रा एक नेबरहुड है जहां पर कई पैलेस्टीनियन परिवारों को ऑर्डर दिया गया अपना घर छोड़कर जाने के लिए। साथ ही साथ अभी एक हफ्ते पहले कुछ एक्सट्रीमिस्ट राइट विंग ज्यूज ने बड़ी भड़काऊ रैलीज निकाली इन ईस्ट Jerusalem के नेबरहुड से, जहां पर इन्होंने नारे लगाए डेथ टू अरब्स। जब ये रैलियां निकली, ज्यूज और अरब मुस्लिम कम्युनिटीज के बीच में टकराव हुआ, टेंशन्स बढ़ी और आग में घी डालने का काम किया extreme right wing Israeli politicians ने। जैसे कि ये लोग, इन्होंने भाषण दिए, अपने बड़े ही भड़काऊ भाषण दिए, कहा कि ये पूरा शहर हमारा है और इससे सिचुएशन और बिगड़ गई। सात मई की बात है कि पैलेस्टीनियन लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे इन्हीं एविक्शंस के खिलाफ। ये प्रोटेस्ट वायलेंट हुए, पत्थरबाजी हुई, इजरायली पुलिस ने सिचुएशन कंट्रोल करने की कोशिश करी, क्रैश करे पुलिस के लोग और प्रोटेस्टर्स और दोनों तरफ लोग इंजर्ड हुए। दस मई की बात है कि इजरायली पुलिस Al-Aqsa मस्जिद के अंदर घुसी और वहां पर पैलेस्टीनियन लोगों पर रबर बुलेट्स फायर करी गई और स्टन ग्रेनेड्स फेंके गए जो लोग वहां पर प्रे करने के लिए आए थे। हालांकि इजरायली पुलिस का कहना है कि उन्हें पहले से खबर थी कि कुछ पैलेस्टीनियन लोग मस्जिद के अंदर पत्थर इकट्ठे करके बैठे हैं जो वो उन पर फेंकेंगे जो राइट विंग लोग वहां से रैलियां निकाल रहे थे और डेथ टू अरब की के नारे लगा रहे थे। इस मस्जिद के इंसिडेंट की खबर सुनकर Hamas group ने एक अल्टीमेटम दिया इजरायली सरकार को कि मस्जिद से इजरायली पुलिस को हटा लें, नहीं तो हम हमला बोल देंगे। हालांकि ये पैलेस्टीनियन लोग जो West Bank में रहते हैं उनका हमास से इतना लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी हमास ने अपना अपने आप को रिप्रेजेंटेटिव दिखाने के लिए पैलेस्टीनियन लोगों का ये वार्निंग दी और कुछ घंटों बाद रॉकेट्स भी फायर करने शुरू कर दिए Israel पर। तो gaza से Israel में हजारों की संख्या में रॉकेट्स फेंके गए Hamas group के द्वारा और जब ये रॉकेट की बौछार हुई Israel पर तो Israel ने भी रिस्पॉन्स में आकर एयर स्ट्राइक्स कंडक्ट करनी शुरू कर दी gaza पर। Israel ने 130 से ज्यादा एयर स्ट्राइक्स करी gaza पर और पिछले दो दिनों में 40 से ज्यादा पैलेस्टीनियन लोग मारे गए हैं, जिसमें कि 9 से ज्यादा बच्चे हैं और Israel की तरफ भी दो इजरायली मारे गए हैं और एक इंडियन की भी मौत हुई है। तो अब सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि यहां पर कौन सही है और कौन गलत। जस्टिफाई करने के लिए दोनों साइडों के पास बहानों की कमी नहीं है। Israel कहता है कि हमने हमने यहां पर रॉकेट फेंक के एयर स्ट्राइक्स करी क्योंकि हमास वाले हमारे ऊपर रॉकेट फेंक रहे थे। ये हमास वाले कहते हैं कि हमने रॉकेट फेंके क्योंकि Israel ने जाकर मस्जिद में हमला किया। Israel कहते हैं कि हमने मस्जिद में अटैक किया क्योंकि वहां पर लोग पत्थरबाजी कर रहे थे। वो पत्थरबाजी करने वाले लोग कहते हैं हमने ये किया क्योंकि ये हमारी जमीन हड़प रहे थे। ये कहेंगे नहीं हम जमीन नहीं हड़प रहे थे क्योंकि ये एक लीगल मैटर था, इस चीज को कोर्ट में फाइनल किया गया था। और फिर बात हिस्ट्री पे चली जाएगी, मतलब ये बात पीछे जाती रहेगी जाती रहेगी। दोनों साइडों के पास बहानों की कमी नहीं है, एक के बाद एक एक्सक्यूजेस देंगे, फिर हिस्ट्री पर आ जाएगी कि तुम तुमने पिछली 1967 की जंग में ये हुआ था वो हुआ था। लेकिन कुछ चीजें हैं जो बड़ी क्लियर हैं मुझे लगता है, जिन्हें हमें ध्यान रखना चाहिए इस सिचुएशन में। सबसे पहली चीज, इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स का क्या कहना है। यूरोपियन कमीशन का कहना है कि Israel जो एविक्शंस कराने लग रहा है यहां पर वो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर इलीगल है और उससे ग्राउंड पे टेंशंस बढ़ती हैं। United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights का कहना है कि जो लॉ Israel यहां पर लगा रहा है वो इनहेरेंटली डिस्क्रिमिनेटरी है और जो इजरायली सिविलियंस को ऑक्यूपाइड करने के लिए भेजा जा रहा है जमीन वो प्रोहिबिटेड है under international humanitarian law and it may amount to a war crime. तो इससे ये तो क्लियर है कि Israel जो West Bank के एरियाज में ऑक्यूपेशन करने लग रहा है और पैलेस्टीनियंस को एविक्ट करने लग रहा है ये गलत है अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स। लेकिन क्या इसका मतलब ये हुआ कि जो हमास करने लग रहा है वो सही है? बिल्कुल भी नहीं। इनफैक्ट हमास के जो रॉकेट्स हैं वो अक्सर Israel के आम शहरों पर पॉइंट किए जाते हैं जहां पर आम जनता को बहुत खतरा पहुंचता है। ये तो अच्छी बात है कि Israel के पास इतना अच्छा डिफेंस सिस्टम है, एक आयरन डोम है, जिसकी वजह से ज्यादातर रॉकेट्स जो हमास भेजता है वो एक्चुअली में उनसे कोई डिस्ट्रक्शन नहीं होती, उनसे कोई कैजुअलिटीज नहीं होती, बहुत कम कैजुअलिटीज हुई हैं Israel की साइड पर। लेकिन हमास के रॉकेट्स अगर एक्चुअली में लग जाएं और ये प्रोटेक्शन ना हो तो बहुत सारे Israel में रहने वाले लोगों की जानें जाएंगी। वायलेंस के रिस्पॉन्स में वायलेंस और उसके रिस्पॉन्स में और वायलेंस, इससे सिचुएशन सुधरती नहीं है, इससे वायलेंस एक्सपोनेंशियली बढ़ता रहता है। जैसा गांधी जी ने कहा था, an eye for an eye makes the whole world blind. दूसरी चीज है कि अभी तक जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग 60 से ज्यादा लोग मारे गए हैं, जिनमें 17 से ज्यादा बच्चे थे। ये सब इंसान थे। लेकिन प्रॉब्लम यह है अनफॉर्चुनेट रियलिटी ये है कि Israel और Palestine में रहने वाले एक्सट्रीमिस्ट लोगों को यहाँ पर इंसान नहीं दिखते, उन्हें बस टेररिस्ट दिखते हैं। इसराइलियों को लगता है ये, ये सारे पैलेस्टीनियन लोग टेररिस्ट हैं, और कुछ पैलेस्टीनियन को लगता है कि ये सारे इजरायली लोग टेररिस्ट हैं। वो उन्हें इंसानों की तरह नहीं देखते। दोनों तरफ के लोगों में इतनी नफरत घोली गई है वहां के पॉलिटिशियंस के द्वारा, वहां के मिलिटेंट ग्रुप्स के द्वारा, कि ये दोनों लोग, दोनों ग्रुप ऑफ लोग एक दूसरे को आंख में आंख मिलाकर देख ही नहीं सकते, बिल्कुल एक दूसरे का जानी दुश्मन समझते हैं। इसलिए एक के बाद एक वायलेंस को ये लोग जस्टिफाई करते रहते हैं कि हमने ये किया डिफेंस में किया है, हमने ये किया अपना बचाने, अपनी जिंदगी बचाने के लिए किया है। बात यहां पर यह है समझने वाली कि सारे Palestine लोग हमास को सपोर्ट नहीं करते, एट the same time सारे इजरायली लोग अपनी Israel की सरकार को सपोर्ट नहीं करते जो Israel की सरकार ये करने लग रही है। पास्ट में ऐसे कई इजरायली पॉलिटिशियंस भी आए हैं जिन्होंने कोशिश करी है अपनी ज्यादा से ज्यादा पीस बनाने की, और उन्हें असैसिनेट भी कर दिया गया था एक्सट्रीमिस्ट इजरायली ज्यूज के द्वारा। तो दोनों तरफ एक्सट्रीमिस्ट लोग बहुत ज्यादा हैं, इतनी सिग्निफिकेंट पॉपुलेशन है एक्सट्रीमिस्ट लोगों की कि वो ओवर पावर कर जाते हैं। इसी रीजन से पूरे देश को टेररिस्ट घोषित कर देना, कि ये कहना कि सारे इजरायली लोग टेररिस्ट होते हैं या फिर सारे Palestine लोग टेररिस्ट होते हैं, ये बहुत ही गलत है करना। अगर ऐसा बोलोगे आप तो इससे बस नफरत बढ़ेगी ही, कम नहीं होगी दोनों, दोनों साइड्स के बीच में। तीसरी चीज यहां पर यह है, जो स्पाइडरमैन फिल्म का कोट है, with great power lies great responsibility. दोनों साइडों को देखो, किस साइड के पास ज्यादा पावर है, बड़ा ऑब्वियस है। Israel की जो मिलिट्री टेक्नोलॉजी है, जो इनके डिफेंस सिस्टम्स है, जो इनकी एजेंसीज है मोसाद जैसी, उनसे कंपीट करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। ये दुनिया की one of the best military powers है Israel. तो इतनी पावर के साथ साथ इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ जाती है। जो हमास जैसे लोग हैं जिन्हें Israel टेररिस्ट मानता है, अगर टेररिस्ट ग्रुप रॉकेट फेंकेंगे तो इन्हें भी उन्हीं की तरह रिस्पॉन्स करने की जरूरत नहीं है, इन्हें वायलेंस के रिस्पॉन्स में वायलेंस करने की जरूरत नहीं है उसी लेवल का। Israel ने gaza में जो एयर स्ट्राइक्स करी हैं उसमें बहुत से सिविलियंस और बच्चे भी मारे गए हैं, और Israel के पास इतनी टेक्नोलॉजी है, उन्हें इन चीजों का तो ध्यान रखना चाहिए कि वो जब टारगेट कर रहे हैं तो सिर्फ उनके रॉकेट लॉन्चर्स को करें या उनके टेररिस्ट ग्रुप्स को करें। बच्चे तो कोई यहाँ पर टेररिज्म का काम नहीं कर रहे हैं ना। और ये कहना कि यहाँ पर कुछ साइड में कैजुअलिटीज होंगी ही जब आप उन्हें टारगेट करोगे, ये सही नहीं है। अगर आपके परिवार से कोई वहां पर होता और आपके परिवार के जहां पर आपका परिवार रहता है उसकी साइड वाली बिल्डिंग में कोई टेररिस्ट रहता है और वहां पर बम गिराया जाए और आपके परिवार में किसी की मौत हो जाए, तो क्या ये जस्टिफाइड होगा? बिल्कुल नहीं होगा, स्पेशली जब ये काम दुनिया के one of the top military powers करे। तो ये चीजें कुछ सोचने वाली हैं, इन्हें ध्यान में रखना जब भी आप इस इशू के बारे में किसी से बात करो तो। बाकी आने वाले टाइम में मैं एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा Israel Palestine की हिस्ट्री पर, उसी से ही बहुत से और सवालों के जवाब मिलेंगे जब आप इनकी हिस्ट्री डिटेल में जानेंगे तो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।